दसवीं कक्षा के गणित विषय की चैप्टर नंबर चौदह सांख्यिकी की एक्सरसाइज चौदह पॉइंट एक के क्वेश्चन नंबर आठ को सोल्व कर रहे हैं। क्या कहता है, किसी कक्षा अध्यापिका ने पूरे सत्र के लिए अपनी कक्षा के 40 विद्यार्थियों की अनुपस्थिति एब्सेंट निम्नलिखित रूप में रिकॉर्ड की। एक विद्यार्थी जितने दिन अनुपस्थित रहा उनका माध्य ज्ञात कीजिए। बड़ा आसान सा है, दिनों की संख्या, बट अब की बार यहाँ पे जो हमारे पास वर्ग अंतराल हैं उनकी जो ब्रेड्थ है, चौड़ाई है, वो समान नहीं है। यहाँ पे छः है, यहाँ पे चार है, फिर चार है, फिर छः है, फिर आठ है, फिर दस है, फिर दो है। ठीक है, तो देखिए ये हमारे पास विद्यार्थियों की संख्या क्या कहलाती है, एफ आई। अब हम क्या निकालेंगे, एक्स आई निकालेंगे। एक्स आई मतलब इनका माध्य। जीरो और छः के बीच कौन सी वैल्यू होती है, जीरो और छः को जोड़ोगे छः, छः को दो से भाग किया कितना, तीन। पहले तो क्या होता था, यहाँ पे डिफरेंस सेम होता था तो हम उतना ही डिफरेंस इसमें जोड़ते जाते थे, बट यहाँ पे ऐसा नहीं, हर वैल्यू को जोड़ के करना पड़ेगा। हमने निम्न सीमा और ऊपरी सीमा को जोड़ के आधा, छः और दस सोलह, सोलह को दो से भाग करोगे कितना हो गया आठ, दस और चौदह चौबीस, चौबीस को दो से करोगे तो कितना हो गया बारह, फिर चौदह और बीस के बीच में क्या हो जाएगा, चौंतीस बटे दो सत्रह, बीस और अट्ठाईस अड़तालीस का दो किया आधा किया चौबीस हो गया, अट्ठाईस और अठतीस का आधा करेंगे तो तैंतीस हो जाएगा, छियासठ बनता है, और अठहत्तर का आधा कितना हो गया हमारा उनतालीस हो गया। ठीक है, ये हमने ध्यान से करना था। अब सिंपल सा है, इनको हम सिंपली मल्टीप्लाई कर देते हैं, प्रत्यक्ष विधि से ही कर लेंगे हम इसको, क्योंकि बहुत ज़्यादा कैलकुलेशन वाली बात नहीं है। तो F I X I, F I और एक्स आई को मल्टीप्लाई करते हैं, ग्यारह को तीन से गुणा किया कितना हो गया तैंतीस हो गया, दस को आठ से गुणा किया अस्सी हो गया, बारह सत्ते चौरासी हो गया, सत्रह चौका अड़सठ हो गया, चौबीस चौके छियानवे हो गया, तैंतीस तिया निन्यानवे हो गया, और उनतालीस को एक से गुणा करें तो सिंपल सी गुणा थी, इसलिए हमने प्रत्यक्ष विधि से ही कर लिया इसको। क्या करेंगे, summation F I X I, इनको जोड़िए, सात पंद्रह इक्कीस तीस उनतालीस, हासिल के तीन छः चौदह बाईस अट्ठाईस सैंतीस छियालीस और तीन उनचास, तो सबका टोटल कितना बन गया फोर नाइन्टी नाइन। यहाँ पे हमें समेशन एफ आई भी चाहिएगा, इनका सबका टोटल वैसे इन्होंने बताया हुआ चालीस विद्यार्थी, सबको टोटल करेंगे तो ये चालीस के बराबर ही आएगा। तो हमारे पास प्रत्यक्ष विधि से, प्रत्यक्ष विधि से हमारा जो माध्य है वो क्या होता है, summation F I X I upon summation F I. Summation F I X I कितना है four ninety nine, four ninety nine divided by forty, ठीक है, अब जीरो के नाम का तो सीधा हम पॉइंट ही लगा देंगे, मतलब हम इसको ऐसे कह सकते हैं 49.9 डिवाइडेड बाई 4। 4 से जब आप डिवाइड करोगे 1 2 1 बच गया, पॉइंट फोर, फिर कितना बचा, 3 बच गया, 12.475। ये हमारा क्या हो गया, माध्य हो गया। तो माध्य एब्सेंट क्या हो गए, 12.475 दिन उनके ये अनुपस्थिति का माध्य रहा है। तो देखा आपने, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन था। चलिए इस वीडियो में इतना ही। 9 को हल करने जा रहे हैं। देखिए क्या कहता है, निम्नलिखित सारणी 35 नगरों की साक्षरता दर, लिटरेसी रेट कितने प्रतिशत में, कितने परसेंट लोग पढ़े लिखे हैं दर्शाती है। माध्य साक्षरता दर ज्ञात कीजिए। 35 शहरों की लिटरेसी रेट, हमें ये लिटरेसी रेट है और ये नगरों की संख्या दी हुई है। ये तो हमारा क्या कहलाता है, नगरों की संख्या बारंबारता, मतलब जिसको हम एफ आई से डिनोट करते हैं। तो अब हम पहले क्या निकालेंगे, एक्स आई। एक्स आई क्या होता है, वर्ग चिन्ह, इन दोनों के बीच की वैल्यू। तो 45 और 55 को जोड़ते हैं 100, 100 का आधा करोगे तो कितना हो जाएगा, 50 हो जाएगा। इनमें डिफरेंस सेम है तो आप सीधा जोड़ भी सकते हैं 10 10, नहीं करना है तो हम सीधा भी निकाल सकते हैं। इन दोनों को जोड़ें, 2 से भाग करेंगे 60 हो जाएगा, इनके बीच में 70 होगा, इनके बीच में 80 और इनके बीच में क्या होगा, 90 होगा। अब कोई ज़्यादा मुश्किल गुणा नहीं है, जीरो है आगे तो वैसे ही गुणा करनी, तो हम सिंपल कौन सा तरीका अपना लें, प्रत्यक्ष विधि से। प्रत्यक्ष विधि से हम करेंगे इसकी, प्रत्यक्ष विधि से हमारे पास जो माध्य होगा वो क्या होगा, summation F I X I upon summation F I. ठीक है, देखिए 3 को 50 से गुणा करते हैं तो कितना होगा, 150 हो गया। 10 को 60 से, हमने तो 10 को 6 से गुणा करना है, 11 को 7 से 77 और एक जीरो लगा दीजिए, 8 को 8 से करेंगे आठ अठी चौंसठ जीरो, 3 को 9 से गुणा करेंगे 27 270। समेशन चाहिएगा मतलब इनका जोड़, summation F I X I zero, सात और चार ग्यारह और सात अठारह, अठारह और पाँच तेईस, हासिल कितने हो गए 2 3, 3 और छः नौ और सात सोलह, सोलह और छः बाईस, बाईस और दो चौबीस। ठीक है, हमारे पास इनका जो समेशन आ गया वो कितना आ गया, 2430। इनका समेशन, समेशन मतलब जोड़ एफ आई, वैसे तो इन्होंने बताया हुआ 35, 13 24 32 और 3 35, ये होता है हमारा। तो माध्य हमारा कितना हो जाएगा, 2430 डिवाइडेड बाई पैंतीस। आपने सिर्फ इन्हीं को डिवाइड करना है। पाँच से डिवाइड हो रहा है, पाँच से तो हम डिवाइड कर, कर दें, पाँच ता पैंतीस, इसको डिवाइड करोगे पाँच चौका बीस, चार बच गया, पाँच अट्ठे चालीस, तीन बच गया, पाँच इकतीस। तो इसका मतलब चार सौ छियासी को आपने सात से डिवाइड करना है। अब सात छिक्का बयालीस, छः बच गया छियासठ, सात निमा तिरसठ, फिर तीन बच गया तीस हो गए, सात चौका अट्ठाईस, दो बच गया, सात दूनी चौदह, छः बच गया, आगे सतो अठी छप्पन, आगे तो कितना ही ले जाएं हम, बट हम यहीं तक रखते हैं। और अगर टू डेसिमल तक लेना है हमने, इसको छोड़ देते हैं, इसमें ये पाँच से ज़्यादा है तो एक नंबर यहाँ पे बढ़ा देते हैं। तो हमारे पास माध्य कितना हो गया ये, तो माध्य साक्षरता दर, माध्य साक्षरता दर कितना हो जाएगा, sixty nine point four three percent आ गया। ठीक है, तो चलिए इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।